रेड्मी 5A, रेड्मी 5A जो परसो ही लॉंच हुआ है, मैं आज उसका अन्बॉक्सिंग करूँगा, यह मैंने परसो बुक किया था और आज यह मेरे घर पे आ गया है, तो देखते हैं इस बिब्बे में क्या-क्या है, पहले तो हमें यह मुबाइल मिल जाता है, मुबाइल को बाजू में मिला है, और उस पीकर नीचे मिला है, रेड्मी 3S है और यहां पर दो स्लॉट मिल जाते हैं, एक मेम्री कार्ड के लिए और जो बड़ा वला स्लॉट है, दो सिम कार्ड के लिए है, तो अच्छा है पहले से बेटर इंप्रूमेंट हुआ है, यह मुबाइल में, तो देखते हैं अंदर इसके क्या क्या था इसको मिल जाता है template और डेटा के बल मिल जाता है आपको charger मिल जाता है डेटा के बल charger 0.2 ampere का और normal charger है fast charger नहीं है mobile चालू हो रहा है तब तक मैं आप इसको इसके features बता देता हूँ तो इसमें मिल जाता है 5 inch की display HD display मिल जाएगी और 13MP की rear camera यानि कि back camera 13MP होगा और जो front camera है वो 5MP 425 का square core processor है snapdragon 425 का है 128GB micro SD card इसमें supported है और जहां तक देखा जाए कि ये phone budget का है 5000 में आपको इससे अच्छा कोई भी phone नहीं मिल पाएगा तो आप अगर आपको book करना है तो इसके mi.com में जाके booking date आप देख सकते हैं उदर पे 12 बज़े booking चालू होती है आप उदर से जाके book कर सकते हैं तो आते हैं mobile के पास camera quality flash के साथ देखते हैं इसमें ऐसी quality आई है देखिए इसमें zooming करने के time मतलब इसमें फड़ा pixel फट जाता है हर mobile का फटता है पर लेकिन इतना नहीं फटता है इतना इसलिए camera quality उतनी अच्छी नहीं है इसमें पर नॉर्मल है 5000 के हिसाब से perfect camera है 4G mobile है और जी ओ तो supported होगा ही तो इसमें option में ये तो normal जैसे पहले वाले phones में जैसे मिलते थे settings सब वैसे ही मिले हैं तो इसमें वीडियो में देखते हैं slow motion नहीं दिया है उन्होंने जैसे कि note 4 में उन लोगदन दिया था तो note 4 में वो system है पर इसमें नहीं है तो हम एक HDR का फोटो लेंगे HDR का फोटो देखिए लोड ले रहा है थोड़ा सा फिर भी फोटो आ गया है देखे जूम करने के टाइम ये थोड़ा सा फट जाता है तो ये इसमें drawback मिल लेगा एक तो इस mobile में MIUI 9 है चलिए देख लेते हैं setting में जाके ये MI MI का app है और ये setting में जाते हैं हम और देखते हैं ये MIUI 9 है ये developer option खुलता है वो क्लिक करने से और या Android version है Nogget तो यहां पर देखिए 2GB RAM है इसमें 1.40 GHz की Quad processor है और Redmi 5A और यहां पर 16GB इसकी internal है इसकी दो भी रेंट आती है 32GB और 16GB उसमें 32GB में 3GB RAM मिलेगी इसमें 2GB RAM है 16GB internal है और 4GB RAM वाली भी है और उसमें आपको मिल जाएगी 64GB की internal memory तो यहां पर आपको मैं बता दूँ कि इसमें inbuilt apps हैं जो MIUI 9 के सब मुबाइल में है Microsoft के सब app है आप यूज कर सकते हैं इसे और यहां पर update भी इसका latest आते रहेगा क्योंकि latest mobile है Redmi 5A और यहां Xiaomi वालों ने जो 5000 का budget smartphone निकाला है वो मेरे हाथों में हैं और आप इसे buy कर सकते हैं MI.com या flip card से और यह मैंने flip card से मंगाया है Amazon पर यह अविलेबल नहीं था तो एक दिन में fast delivery होई है अगर यह वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करिए शेर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम धन्यवाद